हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tally nine services official YouTube channel में, जिसमें हम आपको आपके बिजनेस के ग्रोथ के रिलेटेड टैली के एडवांस फीचर्स के बारे में बताते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, टैली में Tally Data Auto Backup किस तरह होता है और वो वर्टिकल सॉल्यूशन क्या है, प्रोग्रामिंग के थ्रू ये ऑटो बैकअप होता है। Tally data auto backup solution ये किस तरह होता है, इसमें क्या क्या है कि कौन से कौन से कंडीशंस में बैकअप होता है, एक ये चलो जानते हैं। टीसीपी फाइल अटैच करने के बाद ऑटो बैकअप फीचर में आने के बाद हमको यहाँ पे एनेबल ऑटो बैकअप दिखेगा, ये करना है। डेस्टिनेशन पाथ, डेटा कहाँ पे स्टोर होगा उसका पाथ देना है। मैंने एफ ड्राइव में डेटा स्टोरेज का पाथ दिया है तो वो जाके वहाँ पे सेव होगा। ये एफ ड्राइव है, एफ ड्राइव में टैली डेटा अभी तो फिलहाल कुछ भी नहीं है, इसमें एम्प्टी है। यहाँ पे डेटा हमारा स्टोर होगा। नेक्स्ट आएगा बैकअप इवेंट। बैकअप आपको किस तरह चाहिए, मीन्स कंपनी क्लोज होने के बाद चाहिए, कंपनी लोड होते वक्त चाहिए, या फिर टैली एप्लीकेशन क्लोज होते वक्त चाहिए, या फिर टैली एप्लीकेशन स्टार्ट के वक्त चाहिए। चलिए फर्स्ट वन वाला हम लेके देखते हैं, close company. Tally company close होते टाइम पे हमको डेटा बैकअप होना बोल के ये इवेंट हम यहाँ पे सेट करेंगे। और बैकअप डेटा, बैकअप डेटा किस तरह चाहिए, ऑल कंपनीज का डेटा बैकअप चाहिए या फिर करंट कंपनी, जो कंपनी हम जो कंपनी में हम है वो कंपनी का डेटा बैकअप चाहिए, या फिर सिलेक्टेड कंपनीज का। मैं सिलेक्टेड कंपनीज लेके आपको ये कुमार अग्रो बोल के इसका डेटा का नंबर आके टेन थाउजेंड एट है, उस पर बैकअप कर रहा हूँ। बाकी सारे कुछ एनेबल एंड ऑफ लिस्ट कर दिया, सिर्फ एक कंपनी लिया मैंने, बाकी को एंड ऑफ लिस्ट करके क्लोज कर दिया। सिर्फ मेरे को ये एक कंपनी का डेटा ही कंपनी क्लोज करते टाइम पे बैकअप होना मेरे को, राइट। एंटर। अभी मैं alt F one shut company करूँगा। शट कंपनी करने के बाद यहाँ पे देखो दूसरी कंपनी में जाना बोले तो एंटर देते ही हमारा डेटा बैकअप हो गया। इसमें सिर्फ टेन थाउजेंड एट ही बैकअप हुआ, right. That means particular company ही इसमें बैकअप हुआ। चलिए इसको डिलीट करके दूसरा देखते हैं। आ, दूसरा आके कंपनी को सिलेक्ट किया, इसमें डिस्प्ले ऑटो बैकअप फीचर, यहाँ पे सेकंड इवेंट लेके देखते हैं हम। यहाँ पे लोड कंपनी, कंपनी लोड होते टाइम पे हमको बैकअप चाहिए, ये है।
एंटर, सेलेक्टेड कंपनी ही लिया मैंने। आ, अभी इसको टेन थाउजेंड लेते हैं, बाकी के नो करते हैं, राइट, एंटर। अभी कंपनी लोड होते टाइम पे डेटा लेगा। फॉर एग्जांपल ये कंपनी को मैं लोड कर रहा हूँ तो डेटा बैकअप मार दिया। देखो इसमें जाके देखने के बाद फिर से डेटा आ गया, यहाँ पे सेम डेटा आ गया। अभी टेन थाउजेंड आया। देखिए जो कंपनी को हमने सेलेक्टेड किया था सिर्फ वही कंपनी का डेटा हमको बैकअप हुआ है, राइट। तो चलिए इसको भी डिलीट कर देते हैं। अब दूसरे मेथड ट्राई करते हैं, ऑटो बैकअप, एंटर एंटर। अब आके हम टैली एंड का देखते हैं। टैली एप्लीकेशन एंड किया जब ऑल कंपनी का ले रहा हूँ मैं, हर बार सेलेक्टेड कंपनी से अच्छा रहेगा, ऑल कंपनी का डेटा ले रहा हूँ, या फिर सेलेक्टेड कंपनी का डेटा भी ले सकते हैं हम। चलिए वो सेलेक्टेड कंपनी का डेटा ही लेके दिखाता हूँ। ऑल कंपनी का डेटा लेने में थोड़ा टाइम लगेगा, आ, मतलब पंद्रह बीस किसी ऑडिटर के पास, किसी अकाउंटेंट के पास पंद्रह बीस कंपनी है तो कंपनी का डेटा सारा कुछ बैकअप लेने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो सेलेक्टेड कंपनी का डेटा ही लिया और मैं टेन थाउजेंड ही लिया सेलेक्टेड कंपनी, बाकी कंपनीज को मैं एंड कर दिया। अब मैं एप्लीकेशन स्टार्ट, एप्लीकेशन एंड होने के बाद डेटा बैकअप आ गया। देखिए कौन सा लिया था मैंने, ये वाला लिया था, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड आ गया हमको, राइट। ये डेटा टाइम के बराबर, डेट एंड टाइम के बराबर बैकअप होता है। Three fifty eight, three fifty eight ऐसा सिस्टम का डेट और सिस्टम का टाइम से ये बैकअप होता है। इसको डिलीट करते हैं। चलिए टैली एप्लीकेशन फिर से एक्टिवेट करके देखते हैं। अभी दूसरे मेथड से ट्राई करेंगे कि बैकअप हो रहा कि नहीं हो रहा। दूसरे इवेंट को कॉल किया तो डेटा बैकअप हो रहा कि नहीं हो रहा, देखते हैं। जिसमें मैंने ये डेटा बैकअप का ही लिया, मैं गेटवे ऑफ टैली लिया के ऑटो बैकअप, एंटर एंटर। इसमें एंड कंपनी में अभी सारे कंपनीज को लेता हूँ मैं आपको दिखाने के लिए। कंपनी को टैली से बाहर आते हैं, मैंने क्या लिया था, ये लिया था Tally application end. That means Tally का सॉफ्टवेयर क्लोज करते टाइम पे जो भी कंपनीज रहेंगे वो सारे कंपनीज का डेटा बैकअप चाहिए। तो इसमें देखिए मैंने डी ड्राइव का लोकेशन दिया था डेटा बैकअप का, इसमें कुछ भी नहीं है। अभी मैं टैली सॉफ्टवेयर को क्लोज कर रहा हूँ, यस, बैकअप हो गया। तीनों कंपनी का बैकअप यहाँ पे चाहिए, राइट, वन टू थ्री, तीन कंपनी का बैकअप भी हमको मिल गया है यहाँ पे, राइट। तो ये पूरे कंपनीज क्लोज करना बोले तो थोड़ा सा टाइम लगाएगा, क्योंकि हर पूरे कंपनीज क्लोज हो रहे हैं ना टैली में, तो ये थोड़ा सा टाइम लगाएगा। अगर से स्पेसिफिक आप एक कंपनी का सिलेक्शन करके रखते हो, एक या दो या तीन कंपनीज को, तो सिर्फ वही कंपनी का डेटा आपको ऑटोमेटिकली बैकअप हो जाएगा।
चलिए इसमें और एक बार डे में जाके अभी हम load company, close company, start company, start company सारे कुछ सेम मेथड है, आप ट्राई कर सकते हो परचेस करने के बाद। ऑल कंपनीज, करंट कंपनीज, जो भी करंट कंपनी को देगा, दो कंपनीज को लेके तीन में कंपनी छोड़ दिया मैंने। देखो टेन थाउजेंड और ten thousand one, ten thousand ten thousand one, दो कंपनीज को लिया, तीन में कंपनी छोड़ दिया। और मैंने यहाँ पे इवेंट का सेक्शन क्या दिया, Tally application close. Tally application close होते टाइम पे मेरे को बैकअप आ जाना है यहाँ पे डेटा, तो मैं टैली का सॉफ्टवेयर क्लोज कर रहा हूँ। क्लोज क्लोज करते ही यहाँ पे बैकअप आ गया। दो कंपनीज का डेटा चाहिए था, ये देखिए दो कंपनीज का डेटा बैकअप आ गया, राइट। तो इसी प्रकार सारे इवेंट्स का डेटा ऑटो बैकअप हो जाएगा आपको। चैनल को लाइक कीजिए, Share कीजिए, Subscribe कीजिए, इससे हमारा हौसला और ज़्यादा होता है, वीडियो बनाने में मज़ा आता है दोस्तों। Thank you, thank you very much.